हम होस्ट्रेडिंग में कोई विश्वास नहीं करते और ये कॉंग्रेस अपने कुनवे को संभाल नहीं पाई कोई मडर होता है तो जद सहाब उसी समय निरणे नहीं देते उसका एक फ्रेम है उसके लिए सनवाई है अपील है दलील है रभ विश्वोड जो है दना दन हो रहे 25 विधाई के हिमाचल परदेश के 25 कंस्टिच्वंसिस को रिपर्जेंट करते हैं तो ये भी जीत करके आए हैं तो क्या हम मोनी बाबा बन करके बैठे रहेंगे हिमाचल परदेश में राजनितिक संकर जारी है और इस बीच भारतिय जनता पार्टी के उपर कॉंग्रेस ने कुछ सवाल उठाए हैं कॉंग्रेस का कहना है कि उनकी सरकार को अस्थिर करने में भारतिय जनता पार्टी का हाथ है इसी सब पर बात करने के लिए आज हमारे साथ भारतिय जन्ता पार्टी के वरिष्ट नेता विपिन सिंग परमार मौजूद है विपिन जी BBC से बात करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद मुख्य मंतरी सुखविंदर सिंग सुखु का कहना है कि उनकी सरकार को अस्थिर करने के लिए भाजपा ने शड़े अंतर रचा है आप इस पर क्या कहेंगे नहीं मैं यही कहना चाहता हूं कि अस्थिरता के जिम्मेवार भारतिय जन्ता पार्टी नहीं वो अपने गिरेवान में जहांग करके देखे हैं कि वो आज से 14 महीने पहले कहां थे और आज कहां पर खड़े हैं इसलिए किसी दूसरे पर कीचड उचालने से पहले वो स्वईम पर नजर दे यही मैं कहना चाहता हूं और जो आज राजनिती का स्थेरता पूरे हिमांचल परदेश में हैं इसकी जिम्मेवार उनके स्वईम के नेता हैं उनकी पार्टी है तभी तो छे लोगों ने पार्टी की लाइन से हट करके शिरी हर्ष महाजन जी को अपना सयोग दिया उसी का ये परिणाम है और ये असंतोष जो है दवा हुआ था ये असंतोष इनी की पार्टी की परदेशा द्यक्षा प्रतिवार सिंग जी की बोल बाणी और ब्यभार से भी नजर आ रहा है इनी के मंत्रियों के अचरण और ब्यभार से भी नजर आ रहा है इसलिए जिम्म बार कॉंग्रेस है भारतिय जनता पार्टी ने भारतिय जनता पार्टी स्थिरता में विश्वास करें। बारतिय जनता पार्टी स्थिरता में विश्वास करें। समाजी सरोकार कोई राजनिती की लाइन तै नहीं करते हैं। सुखदिक दुख और समाजी कामों में शामिल होना राजनिती की लाइन तै नहीं करती है। इसलिए कुछ लोग अखवारें ये कह रही हैं कि हमारे लोग उनके साथ हैं। अगर गए होंगे बादचीत की होगी संबाद किया होगा करेंगे भी क्यों नहीं। अब उन MLA's के पुतलों को फूंका जा रहा है। और फूंकने वाले कौन हैं। एक राजनितिक अविवस्था सुखु समर्थक पूरे हिमानचल परदेश में पैदा कर रहे हैं। तो इसकी हम अलोचना नहीं करेंगे। तो क्या करेंगे कोई परसंसा करेंगे। नीचे और कम किया जा रहा है यह भी मैं कहना चाता हूं। क्या ये छे विदायक B.J.P. में शामिल होने जा रही हैं। नहीं हैंइशी तो हमारे पास कोई सूचना नहीं है कि वो किस पार्टी , किस दल में जा रहे हैं। अगर वो बीजेपी में शामिल होना चाहें तो बीजेपी का क्या रुख है इस बात के पर बारतिये जनता पार्टी का नेत्रित्व ही तै करता है कि कौन कहां पर जाएगा, कौन कहां पर आएगा, ये उनकी ही निर्धारण के विशे हैं. परमार साब, असेंबली में जो घटना करम हुआ, उसके बारे में आप हमें थोड़ा सा बताएं, क्योंकि उसे देख नहीं पाई ये जनता, असेंबली के अंदर क्या क्या हुआ, जिस दिन राज्य सभा का चुनाब था, उस दिन क्या हुआ, और उसके अगले दिन क्या घटन रखा गया, एक तो ये क्यों हमें बंचित रखा गया, और दूसरा मैं ये कहना चाहता हूँ कि जब बजट पारित हुआ, तो उसमें हम 15 सदस्यों को, हमारे नेता प्रतिपक शरी जैराम जी, हम 15 सदस्यों को बाहर का रास्ता दिखाया गया, और ओनरेवल स्पीकर साब ने के कारण, ये अविश्वास वहां पर पैदा हुआ है, उसका खम्याजा या उसका जिम्मेवार कोई हम नहीं है, वो जिम्मेवार कॉंग्रिस, कॉंग्रिस की हकूमत और स्वें मुख्य मंत्री, परमार साब आप खुद भी विधान सभा के स्पीकर रह चुके हैं, अगर इ समय निरने नहीं देते हैं, उसका एक फ्रेम है, उसके लिए सुनवाई है, अपील है, दलील है, तो अगर किसी नहीं कुछ किया है, उनकी बाद सुनी जाती, उनका पक्ष रखा जाता, और उसके बाद निरने लिया जाता है, यहां पर तो फरमान एक के बाद एक फरमान ज इस वक्त वो हर्याना में पंच्छकुला में एक होटल में हैं جो भागी हैं। हिर्याना में BJP की सरकार है। कहा जा रहा है कि उनकी सुरक्षा में CRPF है। यहां तक भी CRPF के लोग उन्हें स्कॉर्ट करके लाए, Central Police Force है, हर्याना पुलीस के लोग उनके साथ हैं. तो इस सब के बीच आप कैसे इस बात को नकार सकते हैं कि इससे BJP का कोई लेना देना लेए? मैं यही कहना चाहता हूं कि वो कहां पर हैं, कहां पर वो रह रहे हैं, वो सभी हमारे इसी विधान सभा के निशकाशन से पहले हमारे सदस्य थे, जहां वो रह रहे होंगे, अपनी कोई न कोई योजना बना रहे होंगे, अपने हक और लडाई के लिए उनको कहां तक जाना है उसका मन्थन और चिंतन कर रहे होंगे क्योंकि लोगों ने पान साल के लिए चुना था और फर्मान स्पीकर साहब ने तुरंट सुराया उनको बाहर का रास्ता दिखा दिया इसलिए कौन कहां पर रह रहा है और कौन मिलने जा रहा है तो कोई भी किसी से मिलने कहीं भी जा सकता है यहां पर कोई लक्षमर रेखा तो तैय नहीं है मैंने पहले भी कहा है कि हमारे समाजीक सरोकार सभी के साथ रहते हैं हम चुनाव लड़ते हैं विचारिक मतवेद हो सकते हैं पर हमारे कोई मन के इस परकार के द्वेश नहीं होते आपकी पार्टी पर एक आरोप और लग रहा है कि भाजपा खरीद फरोखत कर रही है MLA's की होर्स ट्रेडिंग चल रही है इस पे आप क्या कहेंगे मैं इतने ही कहना चाहता हूँ कि आरोप जो है ये निराधार है हम होर्स ट्रेडिंग में कोई विश्वास नहीं करते और ये कॉंग्रेस अपने कुन्वे को संभाल नहीं पाई और ये जो विदाई का समय इनका आया है कोई ये राज्यास अवा के चुनाब से के समय शुरू नहीं हुआ ये पिछले चोदा महिनों से ये करम चला हुआ था शायद वो हलात और परिस्तितियों को इस सत्ता के नशे में समझ नहीं पाए विसफोर्ट राज्यास अवा के चुनाबों में हुआ और अब विसफोर्ट जो है दनादन हो रहे हैं और शायद ये विसफोर्ट जो है उनको घाइल उनी के लोग कर रहे हैं ये मैं कहना चाहता हूँ आपने पिछले चौदा महीने की बात की जब से ये सरकार बनी है क्या इस सरकार की विफलताएं रहीं आपके मताबिक नहीं लोगों को गुमरा किया और हमारी सरकार इसलिए नहीं बन सकी थी क्योंकि हिमाचल परदेश के लोगों को ये कह करके इन्होंने अस्वस्त किया था कि हम नौजवानों का ध्यान रखेंगे, हम किसानों का रखेंगे, बागवानों का रखेंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर डॉल्मेंट की और आगे बढ़ेंगे, उप्भपताओं को मुफ्त विजली देंगे, मुझे लगता है कि उस सारे मामले में ये कॉंग्रेस सरकार पूरी तरह से फेल है, और शायर ये छे विधाईक भी इसी घुटन के कारण बाहर हुए है, इस घुटन में अच्छे लोग ज़्यादा समय तक रह नहीं सकते, और उसी का ये परिणाम है कि ये बाहर चाहिए. आने वाले दिनों में हिमाचल में भारतिय जनता पार्टी की सरकार बने की संभवना है? जिसको कह सकते हैं बंद कर दिया कोई स्ट्रेक्चिरल इंफ्रास्ट्रेक्चर डॉल्ब्मेंट के नाम पर ऐसी तमाम योजनाओं को पूरी तरह से बंद कर दिया अभी वही जनता वही जनता ये कहने पर विवस हो रही है कि हमने गरंटीयों के उन जूते अस्वाशनों के का कॉंग्रेस लाए थे पंतु इनोंने हमारे जो बचन दिये थे हमारे साथ जो कमिट्मेंट की थी वो पूरी तरह से असफल है इसलिए कॉंग्रेस सुखविंदर सिंग सुखू दो-तिन दिनों से रेवडियां बांट रहे हैं नराज लोगों को अपने साथ रखने के लिए कोई कैबनेट रेंग का चेर्मेन बना रहे हैं किसी को मंतरी बना रहे हैं पर मुझे लगता है कि इनका जो एक घर है ये घर पूरी तरह से बिखर गया है और ये सरकार ज़्यादा समय तक रहने वाली नहीं भाजपा के उपर जो आरोप लगे उनका आपने जवाब दिया लेकिन ये पूरा घटना करम जो चल रहा है कॉंग्रेस की अपनी अंदरूनी समस्याएं तो हैं ही लेकिन बार बार जितना भाजपा का जिक्र हो रहा है इस पूरे मामले में आपको लगता है इस से आपकी प और इस माननी है सदन में भारतिय जनता पार्टी के 25 विधाई कि और अगर ये 25 विधाई के 25 पर देश एक मजबूत संगठने तो ये मजबूत संगठन जो है अगर कुछ गलत हो रहा है तो उसको बंद आंखों से करके हम देखते नहीं रहेंगे जिनों ने कुछ किया है वो आत्मा की आवाज से चे विधाई को ने किया है यह मैं कर दो